तुरंत कार्रवाई। एक डॉट विलंब एक आदत है। यह पुस्तक विलंब को एक चरित्र दोष के बजाय एक सीखी हुई व्यवहार के रूप में प्रस्तुत करती है। दो, विकासात्मक जड़ें। म्यूरिस विलंब के विकासात्मक उत्पत्ति का विश्लेषण करते हैं, यह समझाते हुए कि यह एक समय में जीवित रहने के उद्देश्य के लिए उपयोगी था। तीन डॉट विलंब चक्र। पुस्तक विलंब के चक्र की पहचान करती है और इससे मुक्त होने के तरीके बताती है। विलंब पर काबू पाना। चार डॉट प्रेरणा पर कार्रवाई। म्यूरिस जोर देते हैं कि कार्यवाही करना प्रेरणा महसूस करने से अधिक महत्वपूर्ण है। पाँच डॉट विलंब ट्रिगर्स की पहचान। विलंब के पीछे के कारणों को समझना इसे दूर करने के लिए महत्वपूर्ण है। छह डॉट कार्य को छोटे टुकड़ों में बांटना। बड़े, भारी कार्यों को छोटे कदमों में बांटकर अधिक प्रबंधनीय बनाया जा सकता है। उत्पादक आदतें बनाना। सात समय प्रबंधन तकनीक। प्रभावी समय प्रबंधन रणनीतियां विलंब को दूर करने के लिए आवश्यक हैं। आठ डॉट इनाम प्रणाली। एक इनाम प्रणाली लागू करना कार्रवाई को प्रेरित करने में मदद कर सकता है। नौ डॉट माइंडसेट बदलना। विकास मानसिकता अपनाना चुनौतियों को दूर करने और धैर्य बनाने के लिए महत्वपूर्ण है। लक्ष्य प्राप्ति। दस। तुरंत कार्रवाई करना। पुस्तक कार्यों को तुरंत शुरू करने के महत्व पर जोर देती है, उन्हें टालने के बजाय। विस्तृत सारांश। एक डॉट विलंब एक आदत है। म्यूरिस का कहना है कि विलंब एक आदत है जिसे हमने समय के साथ विकसित किया है। इसे बदलने के लिए हमें नई आदतें बनानी होंगी जो हमें तुरंत कार्रवाई करने के लिए प्रेरित करें। दो डॉट विकासात्मक जड़ें। हमारे पूर्वजों के लिए तत्काल कार्रवाई करना हमेशा सुरक्षित नहीं था। कभी-कभी विलंब करने से उन्हें खतरे से बचने में मदद मिली। आज हालांकि यह विलंब अक्सर हमारी प्रगति में बाधा डालता है। तीन विलंब चक्र। जब हम विलंब करते हैं तो हम एक चक्र में फंस जाते हैं जहां हम एक कार्य को टालते रहते हैं, जिससे चिंता और अपराध बोध बढ़ता है और फिर हम और अधिक विलंब करते हैं। इस चक्र को तोड़ने के लिए हमें कार्रवाई करनी होगी। चार प्रेरणा पर कार्रवाई। प्रेरणा की प्रतीक्षा करने के बजाय हमें पहले छोटे-छोटे कदम उठाने चाहिए। यह कार्रवाई खुद प्रेरणा को उत्पन्न कर सकती है। पाँच डॉट विलंब ट्रिगर्स की पहचान। हमें यह समझना होगा कि कौन से हालात या भावनाएं हमें विलंब करने के लिए प्रेरित करती हैं। इन्हें पहचानने के बाद हम इनसे बचने या इन्हें कम करने के तरीके खोज सकते हैं। छह कार्य को छोटे टुकड़ों में बांटना।
बड़े कार्यों को छोटे, प्रबंधनीय हिस्सों में विभाजित करना हमें उन्हें अधिक आसानी से निपटने में मदद कर सकता है और हमें कम विलंब करने के लिए प्रेरित कर सकता है। सात, समय प्रबंधन तकनीक। प्रभावी समय प्रबंधन तकनीक, जैसे कि टूडू सूचियां बनाना और समय की सीमाएं तय करना, हमें अपने कार्यों पर ध्यान केंद्रित करने और विलंब को कम करने में मदद कर सकती हैं। आठ, इनाम प्रणाली। जब हम एक कार्य पूरा करते हैं तो खुद को पुरस्कृत करना हमें प्रोत्साहित कर सकता है और हमें आगे बढ़ने की प्रेरणा दे सकता है। नौ डॉट माइंडसेट बदलाव। हमें यह विश्वास करना होगा कि हम बदल सकते हैं और सुधार कर सकते हैं। एक विकास मानसिकता अपनाना हमें हमारे लक्ष्यों की ओर प्रेरित करेगा। दस, तुरंत कार्रवाई करना। हर बार जब हम एक कार्य को तुरंत शुरू करते हैं तो हम अपने आप को सफलता की दिशा में एक कदम आगे बढ़ाते हैं।